जैसाइराम, नमस्कार, मैं ब्रिज मोहन सूरी, मोटिवेशनल स्पीकर, साइंग रन्त राइटर, रेड़ बुक एक्सपर्ट, स्वागत कर रहा हूँ आपके इस चैनल में, चैनल जिसका नाम ब्रिज मोहन सूरी है, उसमें आपका स्वागत है, आज हम एक नया वीडियो लेकर हाजिर हैं, और इच्छा करते हैं, आशा करते हैं, कि आप बहुत प्रेम के साथ इसे देखेंगे, और दूसरे लोगों को भी शेयर करेंगे, ताकि लोग इसको देखकर फायदा ले सकें, त आज का जो ये टोटका है, ये बहुत लाब देता है, आप जानते हैं, मैं प्रति दिन एक उपाय बताता हूँ, ये उपाय आपकी कोई भी राशी है, आपका कोई भी ग्रह है, आप कर सकते हैं, यानि किसी पर कौन सी राशी चल रही है, किसी पर कौन सा ग्रह चल रहा है, क युकतरूप से बनाए होते हैं जो आपको लाब देते हैं आपके ध्यातमिक्ता को बढ़ाते हैं और आपके सबी ग्रेहों को उच्छ करते हैं यदि परिवार का एक सदस्य करता है से हाथ में जल ले ले ये फिंगर को ऐसे करके हाथ में जल ले और संकलब करे कि मैं जो ये उपाय करने जा रही हूं या करने जा रहा हूं इसका फला फला व्यक्ति को मिले या मेरे पूरे परिवार को मिले और फिर जल असे जमीन पर गिर तो इसका लाब पूरे परिवार को मिलेगा, यानि ये ऐसे टोटकी हैं, ऐसे उपाएं हैं, जो आपका बहुत उधार कर सकते हैं, इनको आम मत समझिए, मैं प्रती दिन बता रहा हूँ, प्रती दिन मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए, मेरी इच्छा ये है कि आप मैं ये चाहता हूँ आपका करजा उतर जाए, मैं ये चाहता हूँ आपका अपना मकान हो, मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी दुख आपके पास न आए, तो इसलिए नए नए टोटके, नए नए उपाएं डूंड कर लाता रहता हूँ, तो आप कीजिए, दिल से कीजिए, व बहुत शक्ती लेकर बैटे हैं तो बेटे की प्रावलम आएगी प्रंतु उसका उपाय क्या है पती पत्नी की दुबारा शादी करवा दीजिए बच्चा हो जाएगा आप सभी मत करना शुरू कर देना ये ये देखना पड़ता है जनम पत्री में अलग अलग उपाय होते हैं तो जनम पत्री में परतेक समस्या का हल चिपा हुआ है सिरफ डूढने की वशक्ता है हम डूढते हैं फिर आपको हल बताते हैं कई बर होता है बहुत प्राबल योग है वो योग कारे नहीं करता है जब उस योग में कारे होता है तो सब कुछ होना लगता है यानि योग है योग ने आपको विदेश बेज दिया, आप वो एक्टिवेट नहीं है, आप विदेश गए, वहाँ काम्याब नहीं हो रहे हैं, परन्तु जैसे ही योग एक्टिवेट हुआ, आप काम्याब हो गए, तो ये सब कुछ जनम पत्री में होता है, परन्तु ये जो टोटके हैं, बहुत एहम होते हैं, इनको कीजिए, जितना कर सकते हैं कीजिए, किसी दिन नहीं भी कर पाते हैं, तो कोई प्राब्लम नहीं है, प्रणतु कोशिश कीजिए, प्रती दिन कीजिए, और यादा से यादा शेर भी कीजिए, जैसे चक्रवती व्याज होते हैं, मूल दन, फिर उ उन्य प्रापत होता है उसका हिस्सा आपको भी मिलता है तो इस बरकार आप लाब ले सकते हैं आज का उपाय तीन हिस्सों में बाटा जा सकता है पहला हिस्सा है दही दूसरा हिस्सा है सफेद कपड़ा और तीसरा हिस्सा है आटा यहां तो आप तीनों चीजें दान कीजिए यहां एक चीज कोई भी इसमें से दान कर दीजिए सबसे बेस्ट है दही और यदि दही दान करना है तो 800 ग्राम कीजिए प्रंदु वो भी ऐसे ही नहीं करना है यदि कहीं मिट्टी के बरतन में डाल करें तो बहुत लाव होगा नहीं तो फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं 800 ग्राम नहीं कर सकते तो 80 ग्राम कर दीजिए इसी परकार यदि आप कपड़ा दान करें चाहे सफेद रुमाल ही दान करें या किसी को शर्ट पीस या सूट जैसा भी आपको पोसिबल हो सफेद कपड़ा दें तो बहुत अधिक लाब मिलेगा और यदि आटा दान करें तो और भी लाब मिलेगा तीनों चीजे देनी है तो आप तीनों भी दे सकते हैं ये किसी गरीब को दे दे तो बहुत अधिक लाब मिलेगा एक इसमें और तरीका होता है कि सूखे नारियल को बीच में काट कर उसमें धही बर दें और जमीन में दबा दें यानि उपर का हिस्सा नंगा रहे और सिर्फ नारियल जमीन के अंदर चला जाए उसमें दहीं बरते हैं सेंटर में से नारियल को काट कर ये चार तरह का मैंने बता दिया आप कुछ भी कर सकते हैं बेले वला कर लें तो यदा अच्छा है तीन चीज़ें ले लें और दान कर दें तो आप देखेंगे बहुत लाब मिलेगा क्योंकि इस से लगजरी आइटमस आएंगी जैसे कोई गाड़ी लेना चाहता है आ नहीं रही कोई सोना खरीदना चाहता है आ नहीं रहा तो इससे महंग महंगी चीज़ें मिलने के असार बनते हैं महंगी चीज़ें तब ही मिलती है जब धन होता है तो इसका अर्थी ये हुआ कि धन मिलने के असार बनते हैं और फिर रूठे हुए प्रेमी जन मान जाते हैं पति-पत्री में तनाव हो तो वो समापत हो जाता है इस तरहें आपका प्रेम संबंद स्थापित होता है प्रेम बनता है और पूरी फैमली में शानती होती है इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए मैं ब्रिज मौन सूरी आप से इजाज़त चाहता हूँ यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रह हैंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेप पर क कर सकते हैं परंतु जवाब आपको पांच ये छे दिन के बाद ही मिलेगा यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप वटसेप पर पूछ सकते हैं इसके लिए हम फीस लेते हैं जो हम गरीबों के कारियों में इस्तेमाल करते हैं ध्यान रखिएगा कि जब आप ज मुछी दंग से देख कर ही बताते हैं प्रदू जनम पत्री देखने में चारें पांच दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें यूग है तो समय लगेगा ये आप scrutini बेजदी जाती है कि समय लगेगा आप जानते हैं कि हमारी जनम पत् बच्चा नहीं होता है, बहुत सारे लोगों का काम नहीं चलता है, बहुत सारे लोगों को करजा रहता है, रोगी रहता है, क्यों रहते हैं, इन सब का समादान हमारी जनम पत्री में होता है, जब हम जनम पत्री देखकर उपाई डूनते हैं, और आप लोग उन उपाईों को क करते हैं तो पूरी तरह से सब कुछ ठीक होने लगता है किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है तो आम मैं इजाज़त चाहूंगा और आशा करता हूं कि आप ये वीडियो और दिक सदिक शेयर करेंगे क्योंकि जितने लोग इसको देखेंगे उसका लाब आपको भी मिलेगा तो मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार खुश रहिए और अपना द्यान रखिए